हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे Std 9 का Maths 2 Geometry का सेकेंड चैप्टर जिसका नाम है Parallel Lines. Parallel Lines के प्रैक्टिस सेट 2.1 एंड 2.2 मैंने ऑलरेडी कंप्लीट कर दिए हैं और Problem Set 2 के भी मैंने दो लेक्चर्स अपलोड कर दिए हैं जिसमें हम लोगों ने पहले 5 क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं। अब हमारे सिक्स, सेवेंथ एंड एट्थ बचे हुए हैं जो हम ट्राई करेंगे कि ये Lecture 3 में सॉल्व करें। अगर आपने पहले के लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो यहाँ पे ऊपर राइट साइड में कॉर्नर में प्लेलिस्ट आएगा जिस पे आप क्लिक करेंगे तो आपको लाइन वाइज सारे प्रैक्टिस सेट मिल जाएंगे 9th standard के। वहां जाके आप ये वीडियोस देख सकते हैं और आपके आगे के डाउट्स क्लियर कर सकते हैं। अगर आपको सिक्स, सेवन, एट अच्छे से समझना है तो आपको आगे के प्रैक्टिस सेट देखने ही पड़ेंगे, तो वो जाके देख लीजिए, फिर ये वीडियो देखना। ओके, जिन्होंने ऑलरेडी देख लिया है चलो शुरू करते हैं। Question 6 में दिया हुआ है, इन figure 2.26, ये वाला figure, if line Q parallel line R, ये लाइन Q है, ये लाइन R है, ये एक दूसरे को पैरेलल है। Line P is the transversal, transversal मतलब ये वाला लाइन देखो P, जो ये Parallel Lines को काट रहा है ना यहाँ पे देखो दो जगह पे, और इसमें 8 एंगल्स बन रहे हैं, 4 यहाँ पे, 4 यहाँ पे। And if A is equal to 80 degree, ये A का वैल्यू आपको दिया हुआ है। Find the values of F and G, आपको F and G का वैल्यू फाइंड करना है। ओके, अब पहले हमेशा की तरह हम इसको ओरली सॉल्व करेंगे। A का वैल्यू आपको पता है कि है 80 डिग्रीज। ओके, याद है आपको एक्सटीरियर Alternate Angles क्या होता था? अगर दो लाइंस पैरेलल है तो ये जो बाहर का ऊपर का एंगल है और नीचे का ये वाला एंगल है, इनको एक्सटीरियर Alternate Angles बोलते हैं ना। तो अगर A 80 degree है तो G भी 80 डिग्री होगा, ठीक है, तो ये G भी 80 डिग्री होगा। उसके बाद उसने F पूछा है, ये G और F देखो एक ही स्ट्रेट लाइन के ऊपर है, तो ये लोग दोनों लीनियर पेयर बना रहे हैं ना, तो दोनों का सम 180 होना चाहिए। अब G तो 80 दिया है तो F कितना होगा? F 100 होना चाहिए ना, तो ही दोनों का सम 180 हो जाएगा। तो हमने F भी निकाल लिया, G भी निकाल लिया। सिर्फ A दिया था उसने, उससे हम लोगों को F और G दोनों का वैल्यू मिल गया। ओके, अगर आपको एक्सटीरियर ऑल्टरनेट एंगल नहीं यूज करना तो कोई बात नहीं, उसके बिना भी हम लोग इसको निकाल सकते हैं। कैसे देखो, यहाँ पे मैं इसको इरेज कर रहा हूँ। अभी A दिया हुआ है ना, line Q and R are parallel to each other, तो देखो यहाँ पे उल्टा F बन रहा है, बन रहा है ना F, मतलब क्या, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल Corresponding एंगल है, मतलब वो दोनों एक दूसरे को कॉन्ग्रुएंट है। तो अगर ये 80 है तो E कितना आएगा, E भी 80 आएगा, because it is a corresponding angle. अब यहाँ पे E पे क्या हो रहा है देखो, ये लाइन ऐसे जा रही है, ये लाइन ऐसे जा रही है, X जैसा बन रहा है ना, तो X में आमने सामने एंगल्स कॉन्ग्रुएंट होते हैं। तो अगर E 80 है तो उसके सामने G है, तो G कितना होगा, G भी 80 होगा, तो हम लोग को G का वैल्यू मिल गया 80 डिग्री। वैसे ही ये F और G एक ही लाइन पे एंगल बन रहे हैं, मतलब क्या होगा उसका, लीनियर पेयर। लीनियर पेयर में दोनों का सम 180 होता है, तो अगर ये 80 तो मैं बोल सकता हूं कि ये आ जाएगा 100।
सेम आंसर आ गया ना जो पहले आया था। तो पहले मैंने एक्सटीरियर Alternate एंगल यूज किया, उसमें एक स्टेप कम आएगा क्योंकि ये एक्स्ट्रा एंगल निकाला पड़ा ना ये मेथड में। जब एक्सटीरियर Alternate एंगल यूज किया तो ये वाला स्टेप नहीं था, तो एक स्टेप कम लगता है, ज़्यादा कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। आपको एक्सटीरियर एंगल यूज करना है तो एक्सटीरियर एंगल यूज करो, आपको Corresponding एंगल से करना है तो आप Corresponding एंगल से कर सकते हैं। ठीक है, एकदम सिंपल सम है ना, ओरली ऐसे एक मिनट के अंदर सॉल्व हो गया, लेकिन अभी इसको लिखने में आप हर एक स्टेप लिख के बताएंगे तो ही आपको फुल मार्क्स मिलेंगे। ठीक है, तो पहले गिवन लिखेंगे, टू प्रूव लिखेंगे। ये अगर Corresponding एंगल लिख रहे हैं तो बोलना पड़ेगा कि भाई ये दोनों लाइन पैरेलल है, ये उनका transversal है, उसके बाद ये दोनों Corresponding एंगल है, इसीलिए वो इक्वल है। ऐसे ही फालतू में कोई भी Corresponding Angles इक्वल नहीं होते, लाइन पैरेलल होगी ना तो ही Corresponding एंगल इक्वल होते हैं। ओके, चलो इसका सोल्यूशन लिखते हैं कैसे आएगा। तो हम लोगों ने यहाँ पे गिवन डेटा लिख लिया। गिवन डेटा में है line Q parallel line R, okay, and line P is the transversal, और ए का वैल्यू दिया हुआ है 80 डिग्रीज, ये वाले एंगल का 80 डिग्रीज वैल्यू दिया है। हम लोगों को फाइंड करना है value of F and G. ठीक है, तो ये प्रूफ नहीं आएगा, इसमें हम लोग सोल्यूशन लिखेंगे ना, क्योंकि ये सोल्यूशन है ना, वैल्यू फाइंड करना है, तो ये प्रूफ कैंसिल करके सोल्यूशन लिख देते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे सोल्यूशन लिख देंगे। अब मैंने आपको पूरी तरह बताया ना कि देखो ए एंगल से हम लोग पहले ई निकाल सकते हैं या ए से हम लोग डायरेक्टली जी निकाल सकते हैं। ये जो होते हैं ना, देखो ऐसा ये और ये, इनको एक्सटीरियर Alternate Angles बोलते हैं, और ये वाला एंगल और ये वाला एंगल भी एक्सटीरियर Alternate एंगल, तो बी और एच भी इक्वल है। तो डायरेक्टली अगर आपको लिखना है तो ऐसे लिख सकते हो। ठीक है, हमने Corresponding एंगल सीखा था कि एफ होता है, Alternate एंगल जेड होता है, इंटीरियर एंगल सी होता है। एक्सटीरियर Alternate एंगल के लिए कोई ऐसे लेटर नहीं है, लेकिन ये और ये ऐसे बाहरी एंगल जो होते हैं ना, उनको एक्सटीरियर Alternate एंगल बोलते हैं, और ये वाला और ये वाला भी एक्सटीरियर Alternate एंगल। ठीक है, चलो तो ये मैं लिख रहा हूँ इस फॉर्म में, एक्सटीरियर Alternate एंगल का ही एग्जाम्पल दे रहा हूँ। तो यहाँ पे पहले लिखेंगे line Q parallel line R and P is that transversal. तो मैं बोल सकता हूँ ये एंगल जो है G, it is equal to A, and reason में लिखेंगे एक्सटीरियर Alternate Angles. ए का वैल्यू क्या है, गिवन में दिया है 80 डिग्री, तो जी भी आ जाएगा 80 डिग्री। ठीक है, अब जी हम लोगों ने निकाल लिया, इसको नंबर दे दो एक, इसको नंबर दे देते हैं 1। ठीक है, और आपको अगर इसका रीजन लिखना है तो गिवन लिख सकते हैं आप, तो यहाँ पे इधर लिख देते हैं रीजन गिवन, क्योंकि दिया हुआ है ना data A equal to 80 degree जो यहाँ पे लिया है वो तो गिवन डेटा है, देखो यहाँ पे मैंने लिखा है। अब जी अगर आपको 80 मिल गया तो एफ तो बहुत ही इजी है, because G N F क्या बना रहे हैं, जी एन एफ बना रहे हैं एक Linear pair of angles. तो हम लोग कैसे लिखेंगे इसको, तो ऐसे कर देंगे, एंगल्स एफ एंड जी एक स्ट्रेट लाइन के ऊपर है and they are forming a linear pair. इसका मतलब एफ प्लस जी आ जाएगा 180 डिग्री। जी का वैल्यू आपको पता है कि 80 डिग्री है, तो जी की जगह पे 80 डिग्री लिखा और रीजन क्या लिखेंगे, फ्रॉम 1।
80 डिग्री को उस तरफ भेजेंगे तो यहाँ पे प्लस है, वहां जाके माइनस हो जाएगा। 180 माइनस 80 आपको आ जाएगा 100 डिग्रीज। तो उसने एफ एंड जी का वैल्यू फाइंड करने बोला था, हमने एफ भी फाइंड कर लिया, जी भी फाइंड कर लिया। आ गया समझ में? ये बहुत ही ज्यादा इजी क्वेश्चन था, इसके पहले के क्वेश्चन इससे ज्यादा ट्रिकी थे, ये तो एकदम ही पपलू था, है ना। अगर उसने आपको ये आठों एंगल्स पूछे, उसने सिर्फ दो पूछे है ना, एक दिया हुआ है और दो पूछे, लेकिन आप सब के वैल्यूज बता सकते हैं क्या? B C D E H है ना, ये सब नहीं दिए हुए हैं, पूछे भी नहीं है, लेकिन आप बता सकते हैं। कमेंट सेक्शन में मुझे बताएंगे वो सब वैल्यूज निकाल के। सबके वैल्यूज 80 या 100 ही आएंगे। कैसे आएंगे आप मुझे कमेंट सेक्शन में जल्दी से बताइए। ओके, सिर्फ वैल्यूज बताएंगे तो भी चलेगा कि बी का वैल्यू क्या है, सी का वैल्यू क्या है, डी का वैल्यू क्या है, ई का क्या है, एच का क्या है। ओके, चलो नेक्स्ट करते हैं, 7 देखते हैं। 7 में दिया है in figure 2.27 if line A B parallel line C F, मतलब ये ए बी और ये सी एफ, सी एफ मतलब ये पूरा लाइन है, भले आपको सी और एफ यहाँ पे दिख रहा है, ऐसे मत सोचो इतना सा लाइन, ये आगे का पार्ट भी यही लाइन के ऊपर है ना, तो ये पूरा लाइन एंड ये पूरा लाइन उसने बोला है कि पैरेलल है। And line B C parallel line E D, B C मतलब ये वाला लाइन एंड ई डी मतलब ये वाला लाइन, ये भी एक दूसरे को पैरेलल है। Then prove that ABC equal to FDE, ABC equal to FDE। दिखने में बहुत डिफिकल्ट लग रहा है कि ये कुछ पता नहीं नया टाइप का क्वेश्चन पूछ लिया है, लेकिन ये इतना ज़्यादा सिंपल है ना, एकदम ध्यान दो। पहले हम लोग इसको ओरली सॉल्व करेंगे ताकि आपको समझ में आए कि कितना इजी क्वेश्चन है। तो आपको प्रूव क्या करना है, ये वाला एंगल, लेट से मैं उसको नाम दे देता हूँ 1 is equal to this angle, इसको नाम दे दिया 2, ठीक है। आपको प्रूव करना है 1 इक्वल टू 2। अब मुझे बताओ, ये वाली जो लाइन है, ये वाली लाइन और ये वाली लाइन को काट रही है ना, तो ये वाली लाइन transversal हो गई ना ये दोनों लाइन के लिए। transversal मतलब जो भी लाइन किसी और को काटती है उसको transversal बोलते हैं, ठीक है। तो ये ऐसे देखेंगे आप तो क्या बन रहा है, Z बन रहा है ना उल्टा, और Z में ये वाली लाइन और ये वाली लाइन तो पैरेलल है, और ये जो बीच में लाइन है वो उनका transversal है। तो इसके अंदर के एंगल्स जो है ये और ये, ये कॉन्ग्रुएंट होंगे ना Z के अंदर। तो लेट्स से मैं इसको नंबर दे देता हूँ 3, तो मैं बोल सकता हूँ 1 is equal to 3 alternate angles. ऊपर पूरा मसाला लिखना पड़ेगा, कौन से लाइंस पैरेलल कौन transversal, वो लिख देंगे हम लोग। फिर आप ये देखो, ये यहाँ पे F बन रहा है और ये जो लाइन है BC और ED ये भी पैरेलल है एक दूसरे को, और ये वाली जो स्ट्रेट लाइन है ये अभी transversal बोल सकता हूँ ना, क्योंकि ये दो Parallel Lines को ये वाली लाइन जो है वो काट रही है, तो ये F बन रहा है। तो F के अंदर तो ये वाले एंगल्स कॉन्ग्रुएंट होते हैं ना, तो मैं बोल सकता हूँ 2 भी 3 को इक्वल है।
अब देखो वन भी थ्री को इक्वल है, टू भी थ्री को इक्वल है, तो मैं बोल सकता हूं therefore one is also equal to two ना, क्योंकि वन का वैल्यू भी थ्री है, टू का वैल्यू भी थ्री है, तो वन और टू का वैल्यू सेम है, तो one is equal to two. वही पूछा था, वन मतलब A B C and two मतलब F D E, A B C F D E equal हो गए, है ना। एकदम टाइम पास क्वेश्चन, मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा सेवेंथ क्वेश्चन इतना इजी क्वेश्चन क्यों पूछा। पहले ट्रिकी क्वेश्चंस पूछ लिए, लास्ट में वो क्वेश्चन बना बना के थक गया तो उसने फिर इजी क्वेश्चंस डाल दिए। करते हैं इसका सोल्यूशन। वीडियो पॉज करो और खुद से सोल्यूशन लिखने का ट्राई करो। रीजन अच्छे से लिखना, जब भी आप बोलेंगे ना Alternate एंगल तो आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा कि कौन से लाइंस पैरेलल है, कौन उनका transversal है, सारी कहानी लिखनी पड़ेगी, बिना कहानी के मार्क्स नहीं मिलेंगे। चलो वीडियो पॉज करो, खुद से लिखो, फिर मैं जो कर रहा हूं उससे कंपेयर करना। तो इसका प्रूफ ऐसे आएगा, मैंने ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन किया कैसे करना है। देखो प्रूफ कैसे लिखा मैंने, पहले गिवन डेटा लिख दिया, A B parallel line C F, ठीक है, ये दिया हुआ है क्वेश्चन में, and B C parallel line E D, ये भी दिया हुआ है क्वेश्चन में। प्रूफ क्या करने बोला है, प्रूफ बोला है A B C equal to F D E. बहुत ही इजी क्वेश्चन दिया हुआ है, लिखने में भी गिवन टू प्रूफ लिखने में भी ज़्यादा डिफिकल्टी नहीं हुई। प्रूफ कैसे लिखेंगे, प्रूफ में सबसे डिफिकल्ट लाइन ये वाला एंड ये वाला है, क्योंकि ये बच्चे ना भूल जाते हैं, बच्चे सीधा यही लिख देते हैं कि A B C equal to B C D alternate angle, लेकिन Alternate एंगल कैसे आए, Alternate एंगल Parallel Lines और transversal से आते हैं, ऐसे ही नहीं आते। तो आपको पहले लिखना पड़ेगा कि ये जो ए बी है ये पी एफ को पैरेलल है। अभी यहाँ पे A B parallel C F दिया है, सी एफ लिखो कि पी एफ लिखो, दोनों सेम है, ठीक है। तो ए बी और पी एफ पैरेलल है एंड बी सी उनका transversal है। अब आप बोलेंगे सर लेकिन बी सी भी ई डी को पैरेलल दिया हुआ है, किसने बोला वो transversal किसी और को पैरेलल नहीं हो सकता? Transversal खुद भी किसी और को पैरेलल हो सकता है, लेकिन जब मैं ये दो लाइन देखूंगा सिर्फ और ये लाइन देखूंगा तो ये वाली जो लाइन है ये दोनों लाइन को काट रही है ना, इंटरसेक्ट कर रही है, उसका मतलब ये जो लाइन है वो एक transversal है, ठीक है। तो ये दोनों लाइन पैरेलल है और ये उनका transversal है, तो मैं बोल सकता हूँ A B C equal to B C D. कैसे जेड बन रहा है, Alternate angles. सिमिलरली जब आप ये वाला कंसिडर करेंगे, ये वाला लाइन और ये वाला लाइन, तो ये जो लाइन है उनका transversal है, तो मैं बोल सकता हूँ B C parallel E D and ये पी एफ जो है ये उनका transversal है। तो ये वाला एंगल एंड ये वाला एंगल क्या हो जाएगा, ये दोनों कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। कैसे, Corresponding Angles, क्योंकि उल्टा एफ बन रहा है ना, तो आ जाएगा B C D equal to F D, ठीक है, B C D equal to F D E. अब आप वन और टू इसको नंबर दे दीजिए और उसमें देखिए A B C B C D को इक्वल है, एफ डी ई भी बी सी डी को इक्वल है, मतलब क्या हुआ, ये ए बी सी और एफ डी ई भी एक दूसरे को इक्वल है फ्रॉम वन एंड टू। तो यही पूछा था, इसलिए हेंस कॉमा प्रूव्ड। आया समझ में? वीडियो पॉज करो, चेक करो आपने इसी तरह लिखा है क्या सोल्यूशन। अगर आपने ये वाला दो लाइन नहीं लिखा है ना तो आपको ये लिखना ही पड़ेगा, ठीक है, और कोई ऑप्शन ही नहीं है आपके पास, वो लिखेंगे तो ही आपको फुल मार्क्स मिलेंगे, नहीं तो नहीं मिलेंगे।
डन। नेक्स्ट करते हैं क्या, सिक्स्थ और सेवन दोनों हो गया। अभी अपना सिर्फ एक क्वेश्चन बचा है Problem Set 2 का, एट्थ वाला। चलो सॉल्व करते हैं। एट्थ क्वेश्चन में दिया है line PS is a transversal, ये PS दिया है transversal of parallel line AB and line CD, मतलब AB and CD parallel line से वो दिया हुआ है। If ray QX, ray QY, ray RX, ray RY are angle bisectors, मतलब ये जो डॉटेड लाइन है ना यहाँ पे, ये इसका एंगल बाइसेक्टर, मतलब ये वाला एंगल और ये वाला एंगल इक्वल, वैसे यहाँ पे ये और ये इक्वल बिकॉज ये वाला एंगल बाइसेक्टर है, इधर ये एंगल बाइसेक्टर है तो ये और ये इक्वल, इधर ये एंगल बाइसेक्टर है तो ये और ये इक्वल। ठीक है, चार एंगल बाइसेक्टर दिए हुए हैं। Prove that quadrilateral QXRY is a rectangle. अब ये QXRY एक क्वाड्रिलेटरल है वो तो समझ में आ रहा है क्योंकि चार साइड्स है। आपको प्रूव करना है कि ये रेक्टेंगल है। अगर रेक्टेंगल प्रूव करना है तो सबसे इजी मेथड क्या है कि प्रूव कर दो कि ये एंगल, ये एंगल, ये एंगल एंड ये एंगल 90 डिग्री है। ठीक है, आपने अगर चारों एंगल 90 डिग्री प्रूव कर दिया तो बहुत ही इजीली बोल सकते हैं कि QXRY जो है वो एक रेक्टेंगल है। देख के ये बहुत डिफिकल्ट लग रहा है, सोल्यूशन भी शायद इसका थोड़ा लंबा है, लेकिन क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है क्योंकि ये जो एंगल बाइसेक्टर वाला जो कॉन्सेप्ट है ना, ये हमने ऑलरेडी प्रैक्टिस सेट 2.2 में यूज किया था। प्रैक्टिस सेट 2.2 में देखो फिफ्थ वाले क्वेश्चन में भी यहाँ पे ये एंगल बाइसेक्टर दिया था, तो हम लोगों ने ये वाला एंगल एक्स और ये वाला एंगल एक्स लिया था, यहाँ पे ये वाला एंगल वाई और ये वाला एंगल वाई लिया था, याद है ना एंगल बाइसेक्टर था, देखो यहाँ पे दिया हुआ है। सेम चीज क्वेश्चन नंबर 6 में भी थी। क्वेश्चन नंबर 6 में भी देखो ये वाला और ये वाला एंगल बाइसेक्टर था, P R and Q S are bisectors, तो हम लोगों ने एंगल एक्स एक्स ले लिया था क्योंकि एंगल बाइसेक्टर दो टुकड़े करता है ना, तो एक को एक्स लेंगे तो दूसरा टुकड़ा भी एक्स होगा बिकॉज इक्वल है, दूसरे को वाई वाई ले लिया था। अभी ये जो क्वेश्चन था एट्थ वाला, इसमें चार एंगल बाइसेक्टर दिए, ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता, चार एंगल बाइसेक्टर दिए तो हम लोग चार अलग अलग लेटर्स लिख देते हैं। तो इसको ओरली सॉल्व करने के लिए ये फिगर में अलग से बड़ा ड्रॉ कर रहा हूँ, फिर वो फिगर में हम लोग उसको ओरली पहले सॉल्व करते हैं। तो मैंने देखो यहाँ पे चार अलग अलग लेटर ले लिए, ये एंगल बाइसेक्टर है तो इसका और इसका दोनों का मेजरमेंट एक्स ले लिया, ये वाले एंगल बाइसेक्टर के जो दो एंगल्स हैं उसका वाई ले लिया, ये दो टुकड़ों में डिवाइड कर रहा है एल एल ले लिया और ये वाले को एम और एम ले लिया। ठीक है, अगर मुझे प्रूव करना है कि ये एंगल 90 डिग्री है तो मुझे क्या प्रूव करना है, x plus Y 90 degree है, यही प्रूव करना है ना। और अगर मुझे प्रूव करना है ये एंगल 90 डिग्री है, ये एंगल मतलब देखो ये एंगल में क्या क्या आ रहा है, एल एंड एम, तो अगर एल प्लस एम 90 आ गया तो पता चल जाएगा कि ये भी 90 ये भी 90 है ना। बाकी इसका मैं आपको बाद में बताता हूँ, लेकिन इतना समझ में आ गया ना यहाँ पे कि ये दोनों को प्रूव करना है कि 90 डिग्री है, तो काफी सिंपल है प्रूव करना। अब मुझे बताओ ये पूरा जो है ये, ये कितना होगा, एक स्ट्रेट लाइन पे ना एंगल 180 डिग्री होगा, तो मैं बोल सकता हूँ कि ये जो एंगल्स हैं इनको ऐड करूं तो 180 आना चाहिए। इनको ऐड करके क्या आएगा, x plus x plus y plus y, दो बार x प्लस दो बार y, ऐसे आएगा ना। And two x plus two y का सम क्या आएगा, ये पूरा लीनियर पेयर है तो two x plus two y आ जाएगा वन हंड्रेड एंड एट्टी डिग्री। अब इन दोनों में से टू कॉमन निकालो, तो अगर टू कॉमन निकालो तो अंदर बचेगा x plus y equal to one eighty degree. ये टू यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है, उधर जाएगा तो डिवाइड होगा, तो मुझे मिलेगा x plus y is equal to one eighty degree divide by two which is ninety degree. तो मुझे मिल गया x plus y equal to ninety degree, ये वाला एंगल। तो एक एंगल मिल गया ninety degree X Q Y. वैसे ही यहाँ पे इन सबको ऐड करूंगा तो क्या मिलेगा, वन एटी। सेम चीज़ है देखो, तो सेम तरीके से करूंगा तो मुझे मिल जाएगा L plus M equal to ninety degree. दो एंगल नाइन्टी डिग्री प्रूव कर दिया ना, एक और एंगल कर दिया, तीसरा एंगल कोई भी कर दिया ये वाला नाइन्टी, तो ऑटोमेटिकली ये तो नाइन्टी होगा, क्वाड्रिलेटरल है इसलिए। अब मुझे बताओ ये नाइन्टी कैसे प्रूव करेंगे। ये वाला ट्रायंगल देखो क्यू एक्स आर, ये वाले ट्रायंगल में x प्लस एम प्लस ये वाला एंगल वन एटी डिग्री आना चाहिए ना, बट मुझे प्रूव करना है कि x प्लस एम नाइन्टी हो जाए तो ये एंगल ऑटोमेटिकली नाइन्टी हो जाएगा, क्योंकि एंगल के ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम वन एटी होता है। तो अगर x प्लस एम नाइन्टी आ गया तो अपना काम हो गया। अब देखो ये वाला लाइन और ये वाला लाइन एक दूसरे को पैरेलल है, अगर पैरेलल है तो देखो यहाँ पे C बन रहा है, अगर C बन रहा है तो ये एंगल प्लस ये एंगल कितना आएगा, ये एंगल प्लस ये एंगल आ जाएगा आपको one eighty degree. Interior angle supplementary होते हैं ना, तो two x plus two m आया आपको वन एटी डिग्री। ये देखो यहाँ पे ये टू एक्स है और ये टू एम है, m plus m two m. अब फिर से देखो इसमें टू कॉमन निकालो तो x प्लस एम आ जाएगा वन एटी डिग्री, फिर टू उधर जाएगा तो मुझे मिलेगा one eighty divide by two which is ninety degree. तो x प्लस एम ये वाला एंगल प्लस ये वाला एंगल नाइन्टी है, तो ये वाले ट्रायंगल में ये वाला एंगल कितना आ जाएगा, नाइन्टी आएगा ना, because ninety plus ninety one eighty होता है, तो ये एंगल भी नाइन्टी प्रूव कर दिया। सिमिलरली ये वाले ट्रायंगल में भी आप ये नाइन्टी प्रूव कर सकते हैं। तो चारों एंगल आपने प्रूव कर दिया कि राइट एंगल है। अगर चारों एंगल राइट एंगल है तो क्या हुआ उसका मतलब कि ये जो क्वाड्रिलेटरल है क्यू एक्स आर वाई ये एक रेक्टेंगल है। बहुत लंबा सोल्यूशन है इसलिए शायद आपको डिफिकल्ट लग रहा है, सोल्यूशन डिफिकल्ट नहीं है। सेम कॉन्सेप्ट पहले जो यहाँ यूज किया सेम चीज यहाँ यूज किया, फिर जो यहाँ यूज किया वो सेम चीज यहाँ पे यूज किया, तो रिपीट हो रही है लेकिन दो बार करना पड़ रहा है, इसलिए सोल्यूशन तो लंबा लगेगा ही। ओके, तो इसका सोल्यूशन देखते हैं कैसे आएगा। अभी समझ में आया कैसे सॉल्व किया इसको, चलो इसका सोल्यूशन देखते हैं। तो गिवन डेटा ऐसे आ जाएगा कि ये A B parallel C D है, And ray QX जो है वो है ए क्यू आर का बाइसेक्टर, ray QY ये जो है वो बी क्यू आर का bisector, ray R X, R X है क्यू आर सी का bisector and ray R Y, R Y है क्यू आर डी का बाइसेक्टर। ठीक है, तो सबसे पहले जो मैंने लेटर्स लिए थे ना यहाँ पे X X Y Y L L M M, उसके बारे में लिखेंगे। कैसे लिख देंगे वो देखो एक बार। तो सबसे पहले प्रूफ में क्या करेंगे, प्रूफ में जो लेटर्स लिए ना एक्स वाई एल और एम, ये एक्सप्लेन करेंगे। तो ये एक्स क्या है, ये X Q A and X Q R, ये दोनों इक्वल है और इनका हमने मेजरमेंट ले लिया एक्स डिग्री। ये दोनों इक्वल क्यों है, because given है देखो ray Q X bisects angle A Q R, वैसे ही ray Q Y bisects angle B Q R, तो ये दोनों जो एंगल है Y Q B and Y Q R, ये दोनों आ जाएंगे वाई डिग्री। सिमिलरली इधर भी वैसे ही आ जाएगा Y R Q and Y R D. ठीक है, Y R Q Y R D को एल ले लिया एंड यहाँ पे ये देखो X R Q and X R C, इन दोनों को एम ले लिया। सब जगह रीजन दे देना है कि कौन किसको बाइसेक्ट कर रहा है। ठीक है, अब मैंने इसके बाद आपको बताया था कि मुझे प्रूव करना है कि x plus Y ninety degree, वो मैंने कैसे प्रूव किया। ये सोल्यूशन देख के टेंशन मत लो बच्चों, लंबा दिख रहा है, सोल्यूशन बहुत ही ईजी है, सेम चीज बार बार रिपीट हो रही है, तो हम लोग उसका बहुत फायदा उठाएंगे। ठीक है, तो ये मैं लीनियर एंगल में मैंने आपको बोला ना, ये रीजन लिखेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा कि ए बी एक स्ट्रेट लाइन है और उसके ऊपर ये क्यू आर जो है ना वो एक लाइन खड़ी है उसके ऊपर, लेकिन एक ही स्ट्रेट लाइन पे ये पूरा एंगल बनेगा ना, कौन सा एंगल, ए क्यू आर एंड दूसरा एंगल है बी क्यू आर, तो ये एक ही स्ट्रेट लाइन पे बन रहा है, मतलब A Q R plus B Q R आ जाएगा वन एटी डिग्री, because ये क्या है, angles in a linear pair. अब ए क्यू आर के दो पार्ट्स है, देखो यहाँ पे ए क्यू आर के दो पार्ट्स आपको दिख रहे हैं, X Q A and X Q R, तो ए क्यू आर के जगह पे लिख दिया X Q A plus X Q R, and B Q R के भी दो पार्ट्स है, देखो कौन से, Y Q B and Y Q R दिख रहे हैं, तो उसके जगह पे वो लिख दिया। बट एक्स क्यू ए क्या है, एक्स क्यू ए एक्स है, एक्स क्यू आर वो भी एक्स है, वाई क्यू बी क्या है, वाई क्यू बी वाई है, वाई क्यू आर भी वाई है। ठीक है, अच्छा जब ये बड़े एंगल को दो छोटे छोटे एंगल में स्प्लिट किया तो उसका मतलब क्या होता है, एंगल एडिशन प्रॉपर्टी। तो रीजन लिखने मत भूलना, ठीक है, क्योंकि ये दोनों एंगल को मिला के ये बड़ा एंगल मिल रहा है, फिर ये दोनों एंगल को मिला के ये बड़ा एंगल मिल रहा है, इसलिए एंगल एडिशन प्रॉपर्टी। ये वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दी, x प्लस एक्स हो जाएगा two x, y plus y हो जाएगा टू वाई। अब ये टू एक्स और टू वाई में से टू कॉमन ले लिया मैंने, तो अंदर बचा एक्स प्लस वाई, फिर ये टू यहाँ पे जाएगा डिवाइड होके वन एटी डिवाइड बाई टू आपको मिल जाएगा नाइन्टी, तो आपको मिल गया x plus y equal to ninety. But x क्या है, एक्स तो ये वाला एंगल है, वाई क्या है, वाई तो ये वाला एंगल है, तो मैं लिख सकता हूँ एक्स के जगह पे एक्स क्यू आर, क्योंकि एक्स के जगह पे एक्स क्यू आर लिख सकते हैं, वन में हमने दिखाया है वो। और ये वाई के जगह पे मैं क्या लिख सकता हूँ, ये वाई के जगह पे मैं लिख सकता हूँ वाई क्यू आर, क्योंकि वो भी मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है सेकेंड में। तो x प्लस वाई ये वाला आ जाएगा 90 डिग्री, बट x ये क्या है, ये दोनों को ऐड किया एक्स क्यू आर और वाई क्यू आर को ऐड किया तो क्या मिलेगा, ये पूरा एंगल मिलेगा ना एक्स क्यू वाई। तो मुझे मिल गया X Q Y equal to 90 degree. तो मैंने प्रूव कर दिया कि ये एक ट्रायंगल जो है, ये एक रेक्टेंगल का एंगल एक्स क्यू वाई जो है वो 90 डिग्री है। सिमिलरली इसके सामने भी है ना, हम लोग सेम स्टेप्स फॉलो करेंगे ना, ये सबका एडिशन करेंगे, two L plus two M आएगा, एल प्लस एम आएगा 90 डिग्री, और हमको पता चलेगा कि ये एक्स आर वाई भी 90 डिग्री। आप लिख सकते हैं ये similarly we can prove that X R Y equal to 90 degree, क्योंकि आपने पूरा सेम स्टेप्स फॉलो करना है। जो इधर आपने किया ना सेम चीज वापस फॉलो करेंगे तो ये भी 90 आ जाएगा। तो ये वाला 90 एंड ये वाला 90, दो एंगल हम लोगों ने 90 प्रूव कर दिया। अब ये और ये में से एक करेंगे, फिर बोलेंगे similarly we can prove this also. इसको प्रूव करने के लिए मैं क्या करूंगा, देखो अभी यहाँ पे A B is parallel to C D दिया हुआ है एंड क्यू आर उसका transversal है, तो ये सी बन रहा है यहाँ पे, देखो सी, अगर सी बन रहा है तो ये और ये इंटीरियर एंगल है और इंटीरियर एंगल तो सप्लीमेंट्री होते हैं, तो मैं लिख सकता हूँ A Q R plus Q R C, ये A Q R plus Q R C दोनों का सम 180 डिग्री आना चाहिए बिकॉज इंटीरियर एंगल सप्लीमेंट्री होता है। ए क्यू आर को आप क्या लिख सकते हो, ए क्यू आर को आप लिख सकते हो X Q A plus X Q R, angle addition property. Similarly Q R C ये वाला एंगल है ना, इसको क्या लिख सकते हो, X R Q plus X R C, angle addition property. तो इसके जगह पे ये लिख दिया, इसके जगह पे ये लिख दिया, लेकिन एक्स क्यू और एक्स क्यू आर क्या है, X Q A and X Q R है छोटा X, X plus X, and X R C और एक्स आर क्यू क्या है, X R C X R Q, देखो X R Q X R C है एम एंड एम, तो एम और इसकी जगह पे भी है। एक्स प्लस एक्स होता है two X, M plus M होता है टू एम, टू को बाहर निकालेंगे तो आ जाएगा two into X plus M. Right side में तो वन एटी डिग्री है, ये टू को इधर भेजेंगे डिवाइड हो जाएगा, one eighty divide by two आपको मिल जाएगा नाइन्टी। तो आपको मिला एक्स प्लस एम नाइन्टी। ये एक्स प्लस एम क्या है, एक्स प्लस एम ये वाला एंगल है ना, एक्स प्लस एम देखो, तो एक्स के जगह पे लिख दो X Q R and M के जगह पे लिख दो X R Q equal to ninety degree. ये कहाँ से मिला X equal to X Q R, मैंने यहाँ पे फर्स्ट इक्वेशन जो लिखा था ना यहाँ पे, वहां पे X Q R equal to X आया था और एम क्या आया था देखो एक्स आर क्यू, ठीक है। तो वन एंड थ्री, नंबर लिखना मत भूलना, नंबर नहीं लिखोगे ना तो फुल मार्क्स नहीं मिलेंगे, ठीक है। अब ये वाला जो ट्रायंगल है, सिर्फ ये ट्रायंगल देखो, ये वाले ट्रायंगल में सारे एंगल्स का सम 180 डिग्री आएगा, तो इसके सारे एंगल लिख दो, X Q R plus X R Q plus Q X R, ये तीनों एंगल को ऐड करूंगा तो 180 आएगा। लेकिन ये दोनों का सम यहाँ पे 90 डिग्री निकाला है Question 7 में। इक्वेशन 7 से मेरे को पता है ना कि ये दोनों 90 डिग्री है, तो ये दोनों की जगह पे 90 डिग्री डाल दिया। फिर ये तो ऐसे ही रहने दिया, 90 को उधर भेज दिया तो 180 माइनस 90 हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे प्लस 90 है, तो 180 माइनस 90 आपको आ जाएगा 90। तो क्यू एक्स आर का वैल्यू आपको क्या आ गया, 90। क्यू एक्स आर मतलब देखो ये वाला एंगल क्यू एक्स आर, ठीक है। अब जैसे मैंने क्यू एक्स आर 90 लाया, सेम वे में मैं ला सकता हूँ Q I R equal to 90। कैसे? क्योंकि ये वाई प्लस एल भी 90 आएगा। जैसे यहाँ पे एक्स प्लस एम 90 आया ना, ये पूरी जो मेहनत करी हमने 90 लाने के लिए, सिमिलरली वाई प्लस एल भी 90 आएगा, और वो यूज़ करके मैं निकाल सकता हूँ कि क्यू आई आर भी 90 है। तो क्या मिला इससे हम लोगों को, Q X R 90, Q I R 90, और इसके पहले मैंने प्रूव किया कि एक्स क्यू वाई भी 90 है और एक्स आर वाई भी 90 है। देखो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी प्रूव किया था ये दोनों 90 है, और ये वाले पे हमने प्रूव किया कि ये दोनों भी 90 है, तो चारों का वैल्यू 90 डिग्री है। अगर एक क्वाड्रिलेटरल में चारों एंगल 90 डिग्री है तो मैं बोल सकता हूं कि वो क्वाड्रिलेटरल क्या है, वो एक रेक्टेंगल है, इसलिए लिख दिया हेंस कॉमा प्रूव्ड। यही प्रूव करना था। आपने देखा कैसे रिपीट हो रहा है सब कुछ। हमने एक के लिए पूरा सॉल्व किया, दूसरे के लिए हमने लिख दिया सिमिलरली। आप लिख सकते हो, फुल मार्क्स मिलेंगे, टीचर आपके मार्क्स नहीं काट सकती, नहीं तो 4 पेज का सोल्यूशन हो जाएगा ये। क्या 10 मार्क का क्वेश्चन तो आने नहीं वाला ना एग्जाम में, 3-4 मार्क का क्वेश्चन आएगा, 4 पेज का आंसर लिखने थोड़ी ना बैठेंगे। तो एक प्रूव करेंगे, दूसरे को लिखेंगे सिमिलरली, ठीक है, और दूसरे सेट में भी एक को प्रूव करेंगे और दूसरे को लिखेंगे सिमिलरली। एक बार पूरा सोल्यूशन फिर से देखो, वीडियो पॉज करो और अच्छे से समझो जो किया है। बहुत ही ईजी है, नहीं है डिफिकल्ट, बट लिखने के लिए थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा, इसलिए 4-5 बार तो प्रैक्टिस करना बनता है ये वाला क्वेश्चन। देख लिया ये वाला, ले लिया स्क्रीनशॉट, या फिर वीडियो पॉज करो और खुद के नोटबुक में लिखना शुरू करो। लिखोगे ना तो दिमाग में चला जाएगा कि स्टेप्स कैसे आए। ये सेकंड पेज है, ये भी वीडियो पॉज करके लिख लो नोटबुक में। आ गया समझ में? बच्चों अगर ये डिफिकल्ट लग रहा है तो टेंशन मत लो, ये थोड़ा डिफिकल्ट है, बिकॉज दो दो पेज के सोल्यूशन आपने 8th स्टैंडर्ड में कभी लिखे नहीं थे, और ऊपर से यहाँ पे हर एक स्टेप सोच समझ के लिखना पड़ता है। कुछ बाय हार्ट नहीं कर पाओगे आप, कुछ भी बाय हार्ट करने की आदत भी मत डालना, नहीं तो थोड़ा सा भी कुछ अलग पूछ लिया तो बाय हार्ट किया हुआ सब वेस्ट हो जाएगा। तो क्यों बाय हार्ट करने का, समझने का अच्छे से, ठीक है। डन।
तो आज का लेक्चर यहीं पे ख़त्म करते हैं। आज के लेक्चर में मैंने आपको six, seventh and eighth problem set 2 का सॉल्व कराया। ये तीनों क्वेश्चंस पहले मैंने आपको ओरली सिखाया कि कितने इजी हैं, फिर मैंने आपको मेथड लिख के बताया कि ये लिखना कैसे है। ठीक है, सिक्स्थ और सेवेंथ बहुत ही ज़्यादा पपलू क्वेश्चंस थे, सिंपल थे एकदम, लेकिन एट्थ थोड़ा लंबा था, इसलिए एट्थ आपको ज़्यादा से ज़्यादा बार प्रैक्टिस करना है ताकि आपको समझ में आ जाए कि इसके स्टेप्स कैसे लिखना है। एंड इसी के साथ हमारा Problem Set 2 खत्म होता है और ये चैप्टर Parallel Lines भी हमारा यहाँ पे खत्म होता है। तो हमारे दो चैप्टर्स Geometry के खत्म हो गए। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें, इसका लिंक अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर शेयर करें ताकि उनको भी Parallel Lines का चैप्टर अच्छे से समझ में आ जाए। अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि हम ऐसे ही सारे चैप्टर्स के डिटेल्ड सोल्यूशंस अपलोड करते रहेंगे। बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि जैसे ही मैं थर्ड चैप्टर शुरू करूं आपको तुरंत नोटिफिकेशन आ जाए और आप कोई भी इंपॉर्टेंट लेक्चर मिस ना करें। कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, या फिर आपने कोई भी क्वेश्चन जो मैंने बोला था आपको खुद से सॉल्व करना है, आपने अगर वो किया है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि you solve it on on your own. वो पढ़ के मुझे बहुत खुशी होती है क्योंकि मुझे समझ आता है कि आपको ठीक से समझ आ रहा है। Okay, thank you so much for watching this video.